हम सिक्स क्लास से ही पर्यायवाची शब्दों को पढ़ते आ रहे हैं, फिर भी ये पूरी तरह से याद नहीं होते। आज भी यदि हमें कोई ऐसा शब्द दे दिया जाए और उसका पर्यायवाची पूछे तो शायद हम उसका जवाब नहीं दे पाएँ। क्या कारण है इसका कि हम इन्हें ढंग से याद नहीं कर पाते? इसमें आपकी गलती नहीं, हम शुरू से ही रट्टा मारकर पढ़ते आ रहे हैं। रटने की प्रवृत्ति ही ऐसी होती है कि जब तक रटते रहें तब तक याद रहते हैं, फिर भूल जाते हैं। लेकिन आज हम इन्हें रटेंगे नहीं और ना ही एग्ज़ाम्स के लास्ट टाइम पर पढ़ेंगे, बल्कि आज अभी इन्हें बातों ही बातों में याद करेंगे छोटी छोटी Trick से, जो आपको हमेशा याद रहेगी। नमस्कार, आप सभी विद्यार्थियों का स्वागत करती हूँ आपके अपने इस एजुकेशन चैनल पर। सबसे पहले आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने अपने इस चैनल को लाइक किया, सब्सक्राइब किया और कमेंट्स के माध्यम से आप बताते हैं कि हम क्या काम कर रहे हैं, हमारा आपको काम कैसा लग रहा है। तो आइए शुरू करते हैं हमारे आज के पर्यायवाची। पर्याय का अर्थ होता है समान, इसलिए इन्हें समानार्थी शब्द भी कहते हैं। हमारा सबसे पहला जो पर्यायवाची शब्द है वो है तारा। इसे तारक, सितारा, नक्षत्र, उडू और उडुगन भी कहते हैं। जो इसके पर्यायवाची शब्द हैं तारक है, सितारा है, नक्षत्र है, उडू है और उडुगन। अब इन सारे ही पर्यायवाची शब्दों को हम एक छोटी सी Trick से, एक छोटी सी लाइन से याद करेंगे। आशा है आपको पसंद आएगी। तो जो Trick है वो है तारक के सितारे नक्षत्र में उड़े। कोई लड़का है, उसका नाम है तारक, उसके सितारे क्या है, नक्षत्र में उड़ गए। तो तारक के सितारे नक्षत्र में उड़े। बस आपको ये लाइन याद रखनी है और आपके ये जो तारा के जो पर्यायवाची हैं आपको पूरे याद हो जाएंगे। तारक से तारक ही रहेगा पर्यायवाची। सितारे, इसमें तारे हैं तो तारे याद रख सकते हैं, तारा याद रख सकते हैं। नक्षत्र, उड़े से बनेगा उडू और उडुगन। आपसे पूछा जाए कि उडुगन जो पर्यायवाची शब्द है वो किसका है, तो वो है तारे का। अगला हमारा पर्यायवाची शब्द है लहर। लहर का पर्याय है तरंग, विची और उर्मी। उर्मी में हमेशा दीर्घ मात्रा आती है उ में। जब भी आप लिखें तो ध्यान रखें, संधि में बहुत काम आता है ये। और इसकी Trick है लहर की तरंग विच उर्मी। आपको सिर्फ ये छोटी सी लाइन याद रखनी है कि लहर की तरंग विच उर्मी। लहर से आपको याद रहेगा कि ये जो हम शब्द पढ़ रहे हैं वो लहर के पर्यायवाची हैं। तो तरंग से तरंग बनेगा, विच, विच से बनेगा विची। Trick के साथ आप शब्दों को भी देखते रहें। यहाँ पे हमने विच लिखा है, इसको याद करने के लिए, इस Trick को याद करने के लिए। बाकी शब्द होता है जो पर्याय शब्द होता है वो होता है विची और उर्मी। अगला हमारा जो शब्द है वो है बंदर। बंदर के पर्यायवाची होते हैं हरि, वानर, कीश, शाखामृग, मरकट और कपि। हरि भगवान को भी कहते हैं और हरि बंदर के लिए भी आता है। तो हमने ये Trick बनाई है, हरि का वानर किस शाखा पे मरकट करे। ये Trick है, ये लाइन है कि हरि का वानर किस शाखा पे मरकट करे। हरि से बनेगा हरि, वानर, यहाँ पर किसको आपको ध्यान रखना पड़ेगा, इसे वो है कीश, जो वानर को कहते हैं। कई बार दंतव्य स को हम कई बार गलती से तालू वाला श भी बोल देते हैं, श बोल देते हैं, तो आप याद रखें कीश। शाखा से बनेगा शाखा मृग, मरकट से मरकट, तो वानर को मरकट भी कहते हैं। अगला हमारा जो शब्द है वो है मोर। देखिए मैंने इसमें एक नया प्रयास किया है आपके पर्यायवाची शब्दों में इन ट्रिकों को काम में लेकर के, क्योंकि अगर मैंने सीधे सीधे आपको बताती, जैसे कि मैंने बता दिया मोर, मोर के कलाजी, मोर शिकी के की, आप याद कर लीजिए, तो इससे कोई मतलब नहीं है। तो आप किताब में भी याद कर सकते हैं, आपके पास बहुत सारी किताबें होंगी, बाज़ार किताबों से भरा हुआ है। लेकिन मेरे जो video होते हैं उसकी खासियत यही होती है कि कठिन चीज़ को सरल बनाना, और यही कोशिश मैंने यहाँ की है। और आपसे सहयोग चाहूँगी कि आप ज़्यादा से ज़्यादा इसे अपने मित्रों के साथ शेयर करें, ताकि और बच्चों को भी इसका लाभ मिल सके। ऐसे बच्चे जो कोचिंग नहीं जा पाते हैं या किसी कारण से आ, कोई भी कारण हो सकता है जिससे वो कोचिंग महंगी महंगी कोचिंग ज्वाइन नहीं कर सकते हैं, तो उन्हें इनका फ़ायदा हो। तो हम अपने वापस अपने शब्द की तरफ चलते हैं। हमारा जो शब्द है वो है मोर। इसके पर्यायवाची हैं कलाजी, मोर, शिखी, केकी, नीलकंठ, सारंग, शिवसुत वाहन। शिवसुत वाहन यानी शिव जी के जो पुत्र हैं कार्तिकेय, उनके ये वाहन हैं मोर। अब इनकी जो Trick बनी है वो है कलाजी मोर के शिखी पे नीलकंठ का सार। कलाजी मोर के शिखी पे नीलकंठ का सार। तो मोर का नाम क्या है? कलाजी मोर है। उसके शिखी पे क्या है? नीलकंठ का सार है। कलाजी से याद रखेंगे कलाजी, मोर से मोर। कैसे आपको याद रखना है? केकी, मोर को केकी भी कहते हैं, शिखी से शिखी, नीलकंठ से नीलकंठ, और सार से याद रखना है सारंग, तो मोर को सारंग भी कहते हैं। अगला हमारा जो पर्यायवाची शब्द है वो है कोयल। कोयल के लिए जो पर्याय शब्द आते हैं वो है कलापी, बसंत दूत, काक, वनप्रिय, श्यामा और पिक। कलाजी था मोर का, कलापी है कोयल का, तो हम वहीं पर हमने Trick में भी याद कर ले, कलाजी मोर, ये याद रखना है। अब हमारी जो कोयल की जो पर्यायवाची शब्द है उनकी Trick है, कोयल कलापी के बसंत काके ने वनप्रिय श्यामा पाली। कोयल कलापी के बसंत काके ने क्या किया कि वनप्रिय श्यामा पाली, उसने उसको पाल लिया है। तो कोयल कलापी, कोयल से कोयल बनेगा, आपको याद रखें रहेंगे कि कोयल के पर्यायवाची हैं ये। तो कोयल से कोयल, कलापी से कलापी, बसंत से याद रखिए बसंत दूत, काके से याद रखें आप काक, काक कोयल को कहते हैं और काक ही कौवे को भी बोल दिया जाता है। वनप्रिय से वनप्रिय, श्यामा से श्यामा और पाली से पाली। तो कोयल का एक पर्यायवाची है पाली। अगला जो हमारा पर्यायवाची शब्द है वो है कौआ। कौआ को बोलते हैं काण, करट, करटक, एकास, बलिपुष्ट, पिशून, वायय, काक, काग। इन्हें हम एक Trick से याद करते हैं। देखिए कैसी Trick है। कौआ के कान में करंट लगा तो एक बलि पिशु ने बाय किया। बड़ी ही मजेदार Trick है कि कौआ के कान में करंट लगा तो एक बलि पिशु ने बाय किया। कौआ के कान में करंट लगते ही बलि पिशु ने क्या किया, बाय करके चल दिया। तो कौआ से बनेगा कौआ, कान से बनेगा कान, करट, करंट से याद रखिए करट और करटक, एक से याद रखें एकास, बलि से बलिपुष्ट, पिशुने से बनेगा पिशुन, ने नहीं बनेगा पिशुन, बाय से बनेगा वाय। अगला हमारा जो पर्यायवाची शब्द है वो है वन। वन के पर्यायवाची हैं अरण्य, विपिन, दावा, कांतार, विजन, अटवी, कानन और जंगल। तो कानन और जंगल तो हमें सामान्यतः याद रहते हैं, दावा, कांतार इनमें हमें थोड़ी दिक्कत हो जाती है। तो इसकी Trick बनी है, देखिए, अरण्य वन में विपिन का दावा कांता विजन से अटकी। अरण्य वन में विपिन नाम के लड़के ने दावा किया कि कांता विजन से अटक गई है। कोई विजन यानी रीजन जैसे हम बोलते हैं ना, तो वैसे विजन। तो अरण्य वन में विपिन का दावा कांता विजन से अटकी। अरण्य से याद रहेगा अरण्य, वन से याद रखना है वन सिंपल, विपिन से वही सिंपल सा विपिन याद रखना है, विपिन जंगल को कहते हैं, वन को कहते हैं, दावा भी वन को कहते हैं। कांता से आपको याद रखना है कांतार, विजन वन के लिए आता है, और अटकी से याद रखना है आपको अटवी। तो ये हुई आज का आपका जो पर्यायवाची शब्द थे उनकी Trick, और आशा करती हूँ कि ये जो मैंने Trick बनाई है आपको पसंद आएगी। अगर आपको पसंद आती है तो आप इसे लाइक करना ना भूलें। कमेंट्स के माध्यम से मुझे ज़रूर बताइए कि आपको ये जो video है वो कैसा लगा, इनमें जो Trick बनाई है वो आपको कैसी लगी, आपको इनसे कितना फ़ायदा हुआ। अगर आपको अच्छी लगती है और अगर आपको फ़ायदा होता है तो ही मैं इसका दूसरा भाग लेकर के आऊँगी।
वरना मैं इसका दूसरा भाग नहीं बनाऊंगी। जितने ज़्यादा मेरे पास इसके कमेंट्स होंगे या जितने ज़्यादा इसके लाइक होंगे तभी मैं इसका अगला video बनाऊंगी, क्योंकि इसमें जो पर्यायवाची शब्द होते हैं आपके बहुत सारे होते हैं और इनको बनाने में बहुत टाइम लग जाता है। लेकिन मैंने उन बच्चों के लिए जो विशेष तौर से कोचिंग नहीं जा पाते हैं या जिन्हें समय नहीं मिल पाता है पढ़ने के लिए, सर्विस वाले होते हैं या कोई, तो उनके लिए बनाया हुआ है। आशा करती हूँ आपको पसंद आएगा। अगर आपको इसी तरीके की और ट्रिक्स चाहिए तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब करना का कोई खर्चा नहीं होता है और सब्सक्राइब के पास जो बेल आइकॉन का बटन होता है उसे ज़रूर क्लिक कर दीजिए ताकि आपके पास जल्दी से जल्दी हमारे video का नोटिफिकेशन मिलता रहे। धन्यवाद।